मिश्रन पार्ट टू चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझ लेना है। पहला नंबर प्रश्न है, इसमें क्या बोल रहा है, छप्पन रुपया प्रति किलोग्राम की चाय बयासी रुपया प्रति किलोग्राम की चाय के साथ किस अनुपात में मिलाई जाए कि मिश्रण का क्रय मूल्य सड़सठ रुपया प्रति किलोग्राम हो जाए। बहुत ही आसान प्रश्न है और वीवीआई प्रश्न है। इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है। कैसे सॉल्व करना है समझने का कोशिश कीजिएगा। तो इसमें क्या क्या दिया हुआ है, एक सस्ता वाला चाय है और एक महंगा वाला चाय है और दोनों को मिला देंगे तो एक मिश्रण बनेगा और मिश्रण का क्रय मूल्य दिया हुआ है कितना है, सड़सठ रुपया प्रति किलोग्राम। अब यहाँ पर आपको समझना है क्या करना है। तो सबसे पहले लिख लेना है सस्ता वाला चाय कैसे है, तो छप्पन रुपया प्रति किलोग्राम है और महंगा वाला कैसे है, तो बयासी रुपया प्रति किलोग्राम है। अब आपको क्या करना है, तो सबसे पहले इस तरीके से बना लेना है। और क्या दिया हुआ है, मिश्रण का क्रय मूल्य दिया हुआ है सड़सठ रुपया प्रति किलोग्राम, तो यहाँ पर आपको सड़सठ रुपया लिख लेना है। इसके बाद क्या करना है, तो इस लाइन में बड़ा वाला में से छोटा वाला को माइनस करेंगे तो बड़ा वाला कितना है, यानी कि 67 है और छोटा वाला छप्पन है, तो आपको घटा लेना है, यानी कि सड़सठ में छप्पन को घटाना है। तो यहाँ पर एक और यहाँ पर एक, तो कितना आया ग्यारह, तो आपको यहाँ पर ग्यारह रख देना है। इसके बाद इस लाइन में क्या करना है, तो बड़ा वाला में से छोटा वाला को माइनस करना है। तो बड़ा वाला कितना है, बड़ा वाला बयासी है और छोटा वाला कितना है, तो 67 है, तो माइनस कर लेते हैं। तो यहाँ से एक दाएं दस, बारह हो गया, बारह में सात घटाएंगे तो यहाँ पर पाँच और यहाँ पर एक ले चुके हैं तो यहाँ पर सात है, सात में छः घटाएंगे तो यहाँ पर एक होगा, यानी कि पंद्रह, तो यहाँ पर पंद्रह रखेंगे और यहाँ पर अनुपात में रख देंगे। अब आपको समझना है कि क्या ज्ञात करने के लिए कहा है, एक बार फिर से समझना है। छप्पन रुपया प्रति किलोग्राम की चाय बयासी रुपया प्रति किलोग्राम की चाय के साथ किस अनुपात में मिलाई जाए, यानी कि किस अनुपात में मिलाई जाए, यानी कि अनुपात ज्ञात करना था। तो यहाँ पर देख लीजिए अनुपात में आ चुका है। अगर इसमें कुछ कॉमन रहता तो कॉमन को काट के हटा देना है, तो इसमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो ये डायरेक्ट आपको आंसर मिल गया। और इस तरह का प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है। तो अगर कहीं पर समझने में प्रॉब्लम हुआ होगा तो कमेंट में लिख के बताइएगा, मैं फिर से समझाने का प्रयास करूंगा। तो इसका आंसर को पहले मिला लीजिए कहां पर है, तो सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है। इसमें क्या बोल रहा है, 24.20 रुपया प्रति किलोग्राम के कितने चावल 18.50 रुपया प्रति किलोग्राम वाले 70 किलोग्राम चावल में मिलाए जाएं कि मिश्रण को 23 रुपया प्रति किलोग्राम बेचने से 15% लाभ हो। तो सबसे पहले आपको लिख लेना है, एक सस्ता वाला चावल है, एक महंगा वाला चावल है। तो सबसे पहले आपको लिखना है, तो महंगा वाला कैसे है, 24.20 रुपया प्रति किलोग्राम, तो आपको यहाँ पर लिख लेना है 24.20। और सस्ता वाला कैसे है, 18.50 रुपया प्रति किलोग्राम, तो यहाँ पर आपको लिखना है 18.50। इस तरीके से सबसे पहले आपको लिख लेना है। इसके बाद इस तरीके से आपको बनाना है। और यहाँ पर क्या रखेंगे, तो यहाँ पर आपको मिश्रण का क्रय मूल्य को रखना है, लेकिन यहाँ पर मिश्रण का क्रय मूल्य नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर मिश्रण का विक्रय मूल्य दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है मिश्रण को तेईस रुपया प्रति किलोग्राम बेचने से पंद्रह परसेंट लाभ हो, यानी कि बेचने से विक्रय मूल्य दिया हुआ है, तो क्रय मूल्य सबसे पहले आपको निकालना होगा। तो क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे, तो सीपी बराबर क्या होगा, तो विक्रय मूल्य कितना है, तेईस है, तो इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद पंद्रह परसेंट लाभ हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सौ प्लस पंद्रह करना है, तो एक सौ पंद्रह होगा। एक सौ पंद्रह को बट्टा में रखना है और सौ को ऊपर में रखना है, इसी को कैलकुलेट करेंगे तो क्रय मूल्य मालूम हो जाएगा। सबसे पहले पाँच से काटेंगे, पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, और पाँच से इसको काटेंगे तो बीस पच्चीस सौ, और ये तेईस और ये तेईस कट गया, यानी कि सीपी बराबर बीस आ गया। तो यहाँ पर मिश्रण का क्रय मूल्य को रखना है, तो क्रय मूल्य मिल चुका है। अब समझने का कोशिश कीजिएगा, अब इसके बाद क्या करेंगे, तो इस लाइन में क्या करेंगे, यानी कि बड़ा वाला में से छोटा वाला को माइनस करेंगे। तो अगर इसमें इसको घटाएंगे तो एक बार घटा के देख लीजिए, तो कितना है, चौबीस पॉइंट बीस है, तो इसमें कितना घटाना है, बीस घटाना है, और पॉइंट के बाद इसमें कुछ नहीं तो जीरो जीरो रख लेना है। तो यहाँ पर बीस और यहाँ पर कितना आ जाएगा चार, यानी कि यहाँ पर कितना हो गया चार पॉइंट बीस। इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद इस लाइन में क्या करना है, तो इसमें भी आपको बड़ा वाला में से छोटा वाला को माइनस करना है। तो बड़ा कौन है, यानी कि ये वाला है, तो यहाँ पर आपको 20 लिखना है, लेकिन इसमें पॉइंट के बाद कोई अंक नहीं है तो जीरो जीरो रख लेना है। तो इसमें कितना घटाना है, 18.50। अब यहाँ पर घटा लेते हैं, तो जीरो एक दहाई दस, एक दहाई दस, दस में पाँच, तो यहाँ पर पाँच हो जाएगा, और यहाँ पर यानी कि यहाँ पर 19 बच गया, 19 में 18, तो यहाँ पर एक हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको रखना है वन पॉइंट यानी कि इतना। अब क्या करना है, तो यहाँ पर आपको अनुपात का चिन्ह दे देना है। अब समझना है आपको दोनों तरफ, यानी कि दो अंक के बाद पॉइंट है, तो यहाँ पर भी दो अंक के बाद पॉइंट है तो पॉइंट हट जाएगा। तो पॉइंट हटाने के बाद आपको एक बार इस तरीके से लिख लेना है। इधर में कितना है, फोर टू जीरो। अब क्या करेंगे, तो दोनों तरफ जीरो है तो दोनों तरफ जीरो काट लेंगे। इसके बाद फिर से एक बार लिख लीजिए, इतना है। अब कितने बार में कटेगा, यहाँ पर कितना है, बयालीस है। अब कितने बार में कटेगा, अगर कॉमन है तो कॉमन को हटाते जाना है। तो इसमें क्या है, तीन कॉमन है, तो तीन पचे पंद्रह और चौदह तिया बयालीस, यानी कि इतना आ गया। अब यहाँ पर अनुपात मालूम हो चुका है, लेकिन अनुपात ज्ञात करने के लिए नहीं कहा गया है। सबसे पहले आपको समझना है ये जो अनुपात आया है क्या चीज का अनुपात आया है, तो चावल का मात्रा का अनुपात आया है। तो इधर में क्या हम लोग रखे हैं, 24.20 रुपया प्रति किलोग्राम चावल का मूल्य रखें। तो यहाँ पर जो मात्रा आया है अनुपात में, यानी कि 24.20 रुपया प्रति किलोग्राम चावल का मात्रा इतना है अनुपात में, और इधर में 18.50 रुपया प्रति किलोग्राम चावल का मात्रा इतना है, और इसका मात्रा दिया हुआ है वहां पर 70 केजी।
और इसका मात्रा नहीं दिया हुआ, इसका मात्रा निकालना है। एक बार फिर से पढ़ के समझ लीजिए, इसमें क्या बोल रहा है, 24.20 रुपया प्रति किलोग्राम के कितने चावल 18.50 रुपया प्रति किलोग्राम वाले 70 किलोग्राम चावल में मिलाए जाए, यानी कि इसका मात्रा दिया हुआ है 70 केजी और इसका मात्रा निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पर एक चीज दिमाग लगाइएगा। तो यहाँ पर अनुपात में दिया हुआ है तो आप इसको लिख सकते हैं पाँच बटे चौदह और यहाँ पर हम लोग इसको x मान लिए, यानी कि इसका मात्रा हम लोग x मान लिए, तो इसको भी आप लिख सकते हैं यानी कि x बटे सत्तर, तो इससे भी आपको मिल जाएगा। या अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो और भी आसान तरीके से मिल जाएगा। तो इसका मात्रा कितना है, सत्तर है, तो चौदह में कितना से गुना करेंगे कि सत्तर आ जाएगा, तो चौदह में पाँच से गुना करेंगे तो सत्तर आ जाएगा, चौदह पच्चीस सत्तर, तो पाँच से गुना करने पर इतना हुआ, तो आपको क्या करना है, इसमें पाँच से गुना कर देंगे तो इसका मात्रा मिल जाएगा। देख लीजिए, यानी कि पच्चीस के जी यहाँ से भी आपको मिलेगा। अब यहाँ पर आपको समझना है, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, यानी कि चौदह से काटेंगे तो चौदह एकम चौदह और चौदह पच्चीस सत्तर, एक्स एकम एक्स हो जाएगा और इसको गुना करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस, यानी कि दोनों तरीका से आंसर आ चुका है। देख लीजिए कहां पर है, ए ऑप्शन सही है। अगर कहीं पर समझने में प्रॉब्लम हुआ होगा तो कमेंट में लिख के बताइएगा।